आदाब में मुहम्मत फेसल और आप देख रहे हैं निस्नल दस्तर एक बड़ी ख़वर आ रही है कि भीमार्मी के संस्थापत चंदर सेखर आजाद रावन ने बहुजन समाजवादी पार्टी यानिके बस्पा की सुप्री मौमायवती को एक खुला खत लिखा है ये खुला मीडिया पर भी वाइरल हो रहा है वो खत आज हमारे पास भी मौजूद है मैं आपको पढ़के सिनाओंगा कि चंदर सेखर आजाद ने खुले खत में बस्पा सुप्री मौमायवती से क्या अपील की है और तो मैं आपको उसको पढ़के सुना देता हूं चंदर सेखर आज सकतियों का बोलबाला बढ़ रहा है 2014 और फिर 2019 में लगातार भारती जंता पार्टी ने लोग सबह चुनाओं में बहुमत से सरकार बनाई है 2014 से 2019 के बीच बीजेपी की ताकत बड़ी है दच्छिड भारत को छोड़कर लगबग बाकी सभी देश में उसका दबदबा मजब बूत हुआ है बहुजन समाज के लिए एक कठिन दोर है बीजेपी के सासन में बहुजन समाज पर अत्याचार बड़ा है और उसके अधिकार छीने गए हैं आरक्षण पर लगातार हमले हो रहे हैं इन वर्वों को दिये गए सब्वेदानिक और कानूनी संग्रच्छण को विजेपी का मुकाबला करने के लिए देश जिन शक्तियों और विचारों की और उम्मीद भरी नजरों से देख रहा है उसमें वहुजन विचारधारा परमुख है यह विचारधारा ही देश में संपर्दाइक और जातिवादी सक्तियों को सही जवाब देकर वास्तविक लोगतंत्र की स्थाब ना कर सकती है इस विचारधारा के पीछे हमारे केई महापुरिशों और विदूसी महिला नेत्रियों का मार्ग दर्सन रहा है जिसमें बुद्ध कबीर नानक रविदाज चोखा महला ज्योती पुले सावित्री भाई पूले नारायन गुरू साओज महाराज पेर यार बावसाहे डाक्टर भीम्राव अंबेटकर पर्मुक है इस विचारधारा को आगे बढ़ाने में वर्तमान दोर में जिन महापुर्श का सबसे महत्तुपूर योगदान रहा है उनमें सबसे बड़ा नाम है मान्यवर काशी राम का उन्होंने देश के बह में आपका भी महत्तुपूर योगदान था लेकिन राजनीतिक परिस्तितियों के कारण आज वे धारा सुखती नजर आ रही है पूरे देश पर बहुजनों का राज कायम होगा ऐसा सपना आप कमजोर पड़ रहा है ऐसा नहीं है कि देश के बहुजन शाशक बनना नहीं च देखा था उसकी आज कमजोर पड़ गई है ऐसे समय में जरूरी है कि बहुजन आंदोलन अपने अंदर जाके और इस बात का आत्म निर्यप्शन करे कि कहीं हमें भी कोई कमी तो नहीं आ गई है कहीं ऐसा तो नहीं कि जाती वाती सक्तियों की बदलती रण नीती की सही जव पानना है कि भारत की वरतमान समस्याओं का समधान सिर्फ बहुजन विचार धारा के पास है अगर कोई समस्या है तो उसके लिए हमें अपने अंदर जाकना होगा मेरा निवेदन है कि इस बारे में विचार करने के लिए हमें सभी मत बैद बुलाकर एक साथ बैठना क्योंकि विचार विमर्स करने से ही रास्ता खुलता है ऐसा करना इसलिए भी जरूरी हो गया है क्योंकि बहुजन आंदोलन की धार कमजोर पढ़ने का असर बहुजन समाच के लोगों पर बुरा पढ़ रहा है उनके समभी धानिक अधिकारों पर सरकार लगतार हमड़ा कर है उसका जवाब देने की जरूरत है इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत बहुजन एकता है और बहुजन राजनिती को धार देकर ही इस काम को किया जा सकता है मान्यवर काशिरां की कोर कमेटी की सदस्य होने के कारण आपके अनुभव हम सब के लिए महत्तुपूर है उम्मी सापक भी मार भी तो ये खत है जो चंद्रसेखर आजाद बस्पा सुप्रीमो मायवती जी को लिखा है और उनसे अपील की है कि अब वक्त आ गया है कि बहुजनान दोलन को धार दी जाए इसको तेज किया जाए ताकि जो बहुजन पर जो बहुजनों पर अत्याचार हो रह हैं उसको उसका हम करारा जवाब दे सके इस लेटर को इस तरीज़ के से भी देखा जा रहा है क्योंकि आने वाले 2022 में जो यूपी में चुनाव होने वाले हैं उसमें बस्पा एक नई ताकत के साथ उबरे और रावन चाहते हैं कि वो बस्पा के साथ मिलकर एक नई ताकत पूरी ताकत और जोस के साथ यूपी के असेंबली यूपी के असेंबली चुनाव में हिस्सेदारी करें यह वीडियो आपको हमारी कैसी लगी इस पर अपनी राए जरूर दे और इसी तमाम ख़बरों को सुनने के लिए देखते रहें नेशनल दस्तर नेशनल दस्तर की आ करें कमेंट जरूर करें